इस कार्यक्रम में सुनवाई कार्यक्रम के लिए और ये सारी समस्याएं जो सुनी जाएगी, उनके आवेदन को लेकर उस पर कार्रवाई के लिए हम जो लिखते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं आपके साथ प्रेम। देखिए, अभी हम आरजेडी कार्यालय में, जहां पे बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा था कि सुनवाई कार्यक्रम का शुरुआत किया जाए और आज 22 नवंबर से इस कार्यक्रम का शुरुआत होना। देखिए, आरजेडी कार्यालय में जो तमाम जो लोग हैं, जो फरियादी हैं, वो अपना शिकायत लेकर पहुंचे हैं और यहाँ पे जो बिहार सरकार के मंत्री हैं आलोक कुमार मेहता और इलायन मंसूरी, दोनों को मिलकर जो तमाम जो जनता के फरियाद है वो फरियाद सुन रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं बिहार सरकार के मंत्री आलोक कुमार मेहता, ठीक देखिए आप इस वीडियो में।
22 नवंबर 2022 को राष्ट्रीय जनता दल के तत्वावधान में माननीय बिहार के उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी द्वारा दिए गए नारे पढ़ाई लिखाई, दवाई, सिंचाई, सुनवाई और कार्रवाई, उस रास्ते पर उनके विचारों के अनुरूप आज राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश कार्यालय से सुनवाई कार्यक्रम की शुरुआत हो रही है। यह सुनवाई कार्रवाई के लिए एक पहल है जो बिहार की आम जनता जिनकी समस्याओं से जिनकी समस्याएं जन सरोकार से संबंधित हैं, वैसे मसले को यहाँ पर सुना जाएगा। लिखित आवेदन आमंत्रित किए गए हैं कार्यकर्ता साथियों के से, और आज उस लिखित आवेदन पर हम आज के रोस्टर में मैं राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री, ईख उद्योग मंत्री आलोक कुमार मेहता और विज्ञान प्रावैधिकी मंत्री माननीय इसराइल मंसूरी जी इस कार्यक्रम में सुनवाई कार्यक्रम के लिए पार्टी की ओर से माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी की ओर से यहाँ पर उपस्थित हैं। और ये सारी समस्याएं जो सुनी जाएगी, जो लिखित रूप में लिया जाएगा, उसको कार्रवाई के लिए विभिन्न विभागों में भेजा जाएगा और जिन समस्याओं का समाधान कभी फ़ोन से हो सकता है, फ़ोन के माध्यम से भी उनको संबंधित पदाधिकारी को बोला जाएगा और लिखित रूप से भी उसे भेज दिया जाएगा। यह कार्यक्रम काफ़ी इस मामले में महत्वपूर्ण है कि आम जनता अपनी बातों को कहाँ रखे। जन सरोकार की समस्याएं विभिन्न स्तर पर जो एड्रेस करने में कहीं भी कोताही हो रही हो, उसका समाधान कराने और उस पर कार्रवाई करने के लिए हम यहाँ से अग्रसारित, प्रेषित और विभिन्न पदाधिकारियों को उससे संबंधित बात करके उसका समाधान का उपाय करेंगे। यह कार्यकर्ता का दरबार है। हम अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं के प्रति समर्पित हैं, जिनका संबंध आम जनता या जन सरोकार से किससे जुड़ी हुई समस्याओं से है। और उसका जो एक तरीका है, जैसे व्यक्तिगत रूप से भी मेरे पास जो लोग आते हैं उन पर उनके आवेदन को लेकर उस पर कार्रवाई के लिए हम जो लिखते हैं वह कार्रवाई उसी ढंग से की जाएगी। और कहीं ज़रूरत पड़े जहां बृहत जन सरोकार है वहां पर हम आगे बढ़कर भी माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी के सहयोग से, माननीय मुख्यमंत्री जी के सहयोग से भी उसे आगे बढ़ाने का काम।
तो आपने साफ तौर पे जो बिहार सरकार के मंत्री हैं आलोक कुमार मेहता को सुना, उनका कहना है कि जनता का सुनवाई जो प्रॉब्लम है, समस्या है, उसको सुना जाएगा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे live cities के साथ। live cities को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। धन्यवाद।